हेलो दोस्तों, welcome to KRK Law Classes. मैं हूं adv kasif khan और हमने स्टार्ट की है legal affairs की सीरीज़, जिसमें हम जो है हर दिन supreme court और हाई कोर्ट्स के अपडेट को डील करेंगे। ये जो है specially exam point of view के लिए वीडियो बनाई गई है। इसमें जो है हम बात करेंगे कि क्या केस का नाम था, क्या उस केस में ऑब्जर्वेशन थी, कौन उस केस में जज थे और क्या पॉइंट ऑफ लॉ पर जो है डिस्कशन हुआ है। तो ये सारी वीडियो जो होंगी आज से वो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगी और ये उनको काफ़ी मदद करेगी जो आने वाले जुडिशरी या एपीओ वगैरह के एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दिएगा ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे। जो सबसे पहली अपडेट है वो है supreme court of india से। केस का नाम है Manish Kumar versus Union of India. इस केस में जो जजेस की बेंच थी वो थी Rohinton Farley Nariman, K M Joseph and Navin Sinha. इन जजेस की बेंच ने जो है insolvency and bankruptcy code amendment act 2020 के सेक्शन 3 और सेक्शन 10 को जो है वैलिड अपहेल्ड किया है। साथ ही साथ जो है section 7 1 of the insolvency and bankruptcy code 2016 को भी वैलिड अपहेल्ड किया है। इन्होंने कहा है कि ये जो प्रोविज़न है वो किसी भी तरीके से कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के आर्टिकल 14 जो कि राइट टू इक्वालिटी की बात करता है उसको वॉयलेट नहीं करता। अगली जो अपडेट है वह है madras high court से। केस का नाम है doctor P Padmanathan and others versus Shrimati V Monica. ये जो केस था इसमें जो है एक जज थे जस्टिस आनंद वेंकटेश, इन्होंने जो अपना जजमेंट दिया उसमें कहा कि जो हाई कोर्ट की इनहेरेंट पावर है अंडर सेक्शन 482 ऑफ सीआरपीसी वो जो है डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट के जो कंप्लेंट को कश करने के लिए अप्लाई नहीं होती। क्यों? क्योंकि जो डोमेस्टिक वायलेंस का एक्ट है वो सिविल नेचर का होता है, एक्सेप्ट उसके जो सेक्शन 31 और 33 हैं। मतलब ये जो मेनली जो सेक्शन 12 है डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट का, उसमें जो कंप्लेंट की गई थी उसको कश करने के लिए जो पावर है, इनहेरेंट पावर हाई कोर्ट के पास, उसकी बात करता है। और कोर्ट ने यहाँ पे ये भी कहा कि जो क्रिमिनल कोर्ट है, मतलब अगर कोई किसी केस की प्रोसीडिंग कही गई है कि वो सीआरपीसी के अकॉर्डिंग होगी और उसका जो क्रिमिनल कोर्ट के वहाँ पे जो बात की जाती है तो उस कोर्ट का क्रिमिनल होना वो प्रोसीडिंग को पूरा क्रिमिनल नहीं कर, कर देता कि उस प्रोसीडिंग जो होगी उसकी क्रिमिनल नेचर की होगी। वहाँ पे जो कोर्ट है एज ए क्रिमिनल कोर्ट की तरह एक्ट करना भी ज़रूरी है और उसका पता जो है तब चलेगा जब उसकी प्रोसीडिंग का जो कैरेक्टर होगा वो क्रिमिनल होगा, मतलब वहाँ पे सज़ा दी जाएगी और बाकी सारी जो क्रिमिनल कैरेक्टर की चीज़ें होती हैं वो सारी चीज़ें की जाएगी। अगली अपडेट है वो है Punjab and Haryana high court की। बहुत ही इंटरेस्टिंग केस है जिसका नाम है Amarjeet Singh versus state of Punjab. ये जो केस है इसमें जो जज थे वो थे जस्टिस अरविंद सिंह संगवान और इन्होंने जो है एडीजे वन ऑफ जो लुधियाना है उनको कहा है कि भैया आप जो है हमें एक सिनॉप्सिस बना के दें जिसमें आप बात करेंगे exercise of jurisdiction by the जज अंडर सेक्शन 438, जो कि एंटिसिपेटरी बेल की बात करता है। इसमें जो जजेस की ज्यूरिडिक्शन की पावर है उसके ऊपर आप हमें केस लॉज की सिनॉप्सिस बना के दें और उसमें जो है आप supreme court के 10 केसेस को पढ़ें और उसमें बताएं कि जो ग्रांट होती है एंटीसिपेटरी बेल उसमें क्या पावर है, क्या ज्यूरिडिक्शन है एक सेशन कोर्ट के पास। और इसमें उन्होंने ये भी कहा कि जो इम्पोर्टेंट केस है कॉन्स्टिट्यूशनल जज बेंच का supreme court का, जिसका नाम है Gurbaksh Singh Sibbia versus state of Punjab and Sushila Agarwal versus state of 2020 का है, जिसमें एंटीसिपेटरी बेल के जो टाइम लिमिट की बात की गई थी, इनको भी आप उसमें स्टडी करें और अपने सिनॉप्सिस में लगाएं। क्योंकि इस केस में जो मेनली हुआ क्या था कि एक बंदा जो है 15 साल पहले ही मर ग-, मर गया था और उसके एलिगेशन में जो है 3 पुलिस ऑफिसर के ऊपर जो है चार्जेस लगे थे। अब बाद में पता चला कि वो बंदा जिंदा है, पुलिस कस्टडी में है, और उसकी जब, अ, वारंट इशू हुआ तीनों ऑफिसर्स के अगेंस्ट में, तो उन्होंने एंटीसिपेटरी बेल के लिए सेशन कोर्ट में जो है अपील करी। जब वहाँ पे जब सेशन कोर्ट में वो गए, अ, 438 के अंदर में सीआरपीसी एंटीसिपेटरी बेल में, तो उन्होंने उसको रिजेक्ट कर दिया। बहुत सारी चीज़ें बातें हैं, वो आप केस को पूरे डिटेल में पढ़ेंगे तो जानेंगे। अब इनको ये लोग लेकर हाई कोर्ट में अपील में चले गए। तो जब रिपोर्ट में आईओ ने ऑलरेडी कह दिया था कि भाई वो बंदा जिंदा है, तो यहाँ पे सेशन कोर्ट ने उसको एक्सेप्ट नहीं किया और इनकी बेल को भी रिजेक्ट कर दिया। तो इसलिए जो है सेशन कोर्ट और जो चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट था दोनों को जो है फटकार लगाई Punjab and Haryana high court के जज ने। और यहाँ पे जो फाइन भी लगाया, मतलब इन्होंने कहा कि जो पचास पचास हज़ार रुपया कंपनसेशन दिया जाए पिटिशनर को स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी की तरफ से, जो कि पंजाब की स्टेट लीगल सर्विस अथॉरिटी है, और जो पेमेंट होगी उसकी 4 महीने के अंदर इनको देनी पड़ेगी। बहुत ही इंटरेस्टिंग केस है कि जिसमें एक आदमी मरता नहीं है लेकिन उसके मर्डर की जो प्रोसीडिंग है वो 3 जो है पुलिस ऑफिसर के ऊपर चल रही है। अगली जो अपडेट है वो है calcutta high court से। केस का नाम है Ashok Kumar Chatterjee versus union of India. इस केस में जो जज थे वो हैं जस्टिस सब्यसाची भट्टाचार्य। इस केस में कहा गया कि जो फादर हैं किसी भी डिजीज़ के, उनके पास कोई भी फंडामेंटल राइट नहीं होता टू ऑब्टेन प्रिजर्व स्पर्म। मतलब उनका स्पर्म अगर कहीं प्रिजर्व करके रखा हुआ है और उस बंदे की डेथ हो जाती है तो फादर के पास कोई भी राइट नहीं होता कि वो उसको ऑब्टेन करे। अ, इन्होंने जो ग्राउंड था फादर की तरफ से जो दिया गया था कि वो एक पटर्नल रिलेशन है उनका बेटे और बाप का, तो उनको ये राइट मिलना चाहिए, उसको कोर्ट ने रिजेक्ट किया। और ये भी कहा कि अगर वाइफ भी यहाँ पे परमिशन दे देती है तब भी उनके पास ऐसा कोई फंडामेंटल राइट नहीं होता। ये जो राइट होगा वो सिर्फ और सिर्फ वाइफ के पास होगा और वाइफ जो है वही जो है वो जहाँ पे जो रखा गया है उसका प्रिजर्व स्पर्म वहाँ से जो है उसको ऑब्टेन कर सकती है। अगली जो अपडेट है वो है बॉम्बे हाई कोर्ट से। केस का नाम है Nilesh Navlakha and others versus union of India and others. इस केस में डिवीजन बेंच जो थी chief justice Dipankar Datta and justice G S Kulkarni, इन्होंने जो है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और प्रिंट मीडिया की जो के ऊपर काफ़ी गाइडलाइंस इशू की है। इन्होंने ये भी कहा है कि जब कोई ऐसी केस आएगा जिसमें जो है सुसाइड का या डेथ की जो सिचुएशन होती है तो वहाँ पे विक्टिम की जो फ़ोटो है उसको जो है न्यूज़ चैनल नहीं दिखाएंगी। साथ ही साथ कुछ ऐसी न्यूज़ नहीं पब्लिश करेंगी, कोई ऐसा डिबेट नहीं ऑर्गेनाइज करेंगी, कोई ऐसा डिस्कशन ऑन इंटरव्यू नहीं लेंगी जो कि किस डायरेक्टली जो है investigation of the criminal case को अफेक्ट करता हो। तो इन सब चीज़ों से वो रेफरेंट रहेंगे, मतलब अपने आप को बचाएंगे, इस तरह की कोई चीज़ जो है न्यूज़ चैनल्स नहीं करेंगे। साथ ही साथ जो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया है उसकी जो गाइडलाइंस हैं उसको भी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया जब अपना प्रोग्राम चलाएगा तो उस टाइम जो है उसको फॉलो करेगा। तो दोस्तों ये थी आज की अपडेट। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है आने वाली अपडेट जो है supreme court और हाई कोर्ट्स की उसको भी हम डील करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, कीप रीडिंग।